kamika ekadashi कब है 2024, पारण का टाइम क्या है, कामिका एकादशी पे बन रहे हैं तीन शुभ संयोग। Hello everyone, welcome back to my channel kunjofficial, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ कामिका एकादशी कब है, 30 या 31 जुलाई को है, और शुभ संयोग, तीन शुभ संयोग जो बन रहा है वो क्या बन रहा है और इसकी पारण का टाइम क्या है, एकादशी पारण का टाइम क्या है। एकादशी के पर्व का महत्व भगवान शिव को समर्पित सावन के महीने में आने से और भी बढ़ जाता है। कामिका एकादशी का व्रत विधान से करने पर बड़े से बड़ा कष्ट दूर हो जाता है और घर में सुख समृद्धि का वास बना रहता है। सावन की पहली एकादशी पर बन रहे हैं ये तीन संयोग, श्री हरि को ऐसे करे खुश। कामिका एकादशी 2024 हिंदू धर्म में हर साल सावन माह के कृष्ण पक्ष की 10वीं तिथि के अगले दिन कामिका एकादशी का पर्व बड़े ही उत्साह से मनाया जाता है। ये पर्व भगवान विष्णु को समर्पित है। इस दिन भगवान विष्णु एवं धन की देवी माँ लक्ष्मी की विशेष आराधना की जाती है। इस अवसर पर व्रती सुबह में उठकर घर की साफ सफाई करते हैं। दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के बाद व्रती स्नान ध्यान कर विधि विधान से लक्ष्मी नारायण जी की पूजा करते हैं, साथ ही एकादशी का व्रत रखते हैं। एकादशी व्रत के पुण्य प्रताप से अनजाने में किए गए समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, साथ ही साधक के सकल मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। अतः वैष्णव समाज के लोग विधि विधान से एकादशी तिथि पर जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। पंचांग के अनुसार सावन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि 30 जुलाई को शाम चार बजकर चौवालीस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन यानी 31 जुलाई को शाम तीन बजकर पचपन मिनट पर समाप्त होगी। हालांकि इस दिन एकादशी तिथि का पारण नहीं किया जाएगा। उदया तिथि के अनुसार 31 जुलाई को कामिका एकादशी मनाई जाएगी, जिसका प्रभाव पूरे दिन रहेगा और व्रत रखने वाले लोग अगले दिन 1 अगस्त को पारण कर सकते हैं, जिसका मुहूर्त सुबह पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर आठ बजकर चौबीस मिनट रहेगा। एकादशी पर बन रहे हैं ये खास संयोग। कामिका एकादशी पर ध्रुव योग का निर्माण हो रहा है। इस योग का संयोग दोपहर दो बजकर चौदह मिनट तक है। ज्योतिष ध्रुव योग को बेहद शुभ मानते हैं। इस योग में भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करने से साधक को मनोवांछित फल की प्राप्ति होगी, साथ ही शुभ कार्य में सिद्धि मिलेगी।
इस दिन स्वार्थ सिद्धि योग का भी संयोग बन रहा है। स्वार्थ सिद्धि योग दिन भर रहेगा। विश्वास योग। कामिका एकादशी पर देवों के देव महादेव कैलाश पर्वत पर विराजमान रहेंगे। इस समय में भगवान शिव का अभिषेक करने से साधक को सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होगी। भगवान शिव दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट पर कैलाश पर रहेंगे। इसके बाद नंदी पर सवार होंगे। दोनों समय अभिषेक के लिए अनुकूल है। इस समय में भगवान vishnu की भी पूजा करने से लोगों को सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होगी। कामिका एकादशी पूजा विधि। कामिका एकादशी के दिन सुबह भगवान vishnu के krishna अवतार की आराधना करें। उनको पीले फूल, पंचामृत और तुलसी दल अर्पित करें। फल भी अर्पित कर सकते हैं। भगवान krishna का ध्यान करें तथा उनके मंत्रों का जाप करें। इस दिन भी शिव जी को जल अर्पित कर सकते हैं। शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना भी शुभ रहेगा। इस दिन पूर्ण रूप से जलीय आहार ले अथवा फलाहार ले तो इसके श्रेष्ठ परिणाम मिल सकते हैं। अगर भोजन ग्रहण करना ही है तो सात्विक भोजन ही ग्रहण करें। इस दिन मन को ईश्वर में लगाएं। इन बातों का रखें खास ध्यान। कामिका एकादशी के दिन सूर्य उदय से पहले उठे और स्नान करके साफ कपड़े पहने। इस दिन घर में प्याज, लहसुन और तामसिक भोजन का बिल्कुल भी प्रयोग न करें। एकादशी की पूजा में हर तरीके से परिवार में शांतिपूर्वक माहौल बनाए रखें। घर के द्वार पर आए किसी भी व्यक्ति का अपमान बिल्कुल ना करें। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये kamika ekadashi video, please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.